दोस्तों, welcome to my channel pointourclasses. जैसे कि आप सभी को पता है कि हम आपके लिए कोई ना कोई मैटर लाते रहते हैं। तो आज आपके लिए पांचवा जो चैप्टर है उसके बीच का आगे का जो हमारा टॉपिक रहेगा लोक कला। तो लोक कला के अंदर सबसे पहला जो हमारा त्यौहार है या हम कह सकते हैं एक तरह से पर्व है, वो कौन सा है? सांझी का त्यौहार है, ठीक है। तो ये सांझी का त्यौहार कौन मनाता है और कब मनाया जाता है उसके बारे में हम बातचीत करने वाले हैं। तो ये कुंवारी कन्याओं का त्यौहार है जो कि श्राद्ध पक्ष में बनाया जाता है। श्राद्ध पक्ष में पूर्व श्राद्ध पक्ष मनाया जाता है। श्राद्ध से पहले पंद्रह दिन लगातार गोबर से आकार उकेरती है और पूजन किया जाता है। इसका अलग अलग नाम से जाना जाता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। कांच के टुकड़े, मोती, चूड़ी, कोड़ी, पत्थर, पंख, कागज, कपड़ा, फूल, पत्तियां आदि का प्रयोग करके एक दमकती हुई रंगीन चित्राकर्षक आकृति बनाती है। इसके अलावा पूजन किया जाता है। घर की कामना के लिए कन्याएं पूजन करती हैं। पहले दिन से दसवें दिन तक एक या दो प्रति की प्रतिदिन बनाए जाते हैं, किंतु अंतिम पाँच दिन बहुत ही बड़े आकार की सांझी रचना की जाती है। मेन यह है कि सांझी का निर्माण किया जाता है। फिर ये कब कब क्या क्या बनाया जाता है वो चीज़ें यहाँ पे बताई है। मांडना क्या होता है? दीवारों के ऊपर अलंकृत करके कुछ ना कुछ बनाया जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, मांडना कहते हैं। इसमें अलग अलग तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। इसके अलावा मेन यह है, खुशी में पुष्कर पेड़ी तथा पंथावरी पथवारी मांडी जाती है, दीवारों के ऊपर मांडा जाता है। फड़ क्या होता है? ये भीलवाड़ा के शाहपुरा कस्बे में जोशी परिवार फड़ चित्रण करता है, जो कि कागज़ के ऊपर आपका कपड़े के ऊपर किया जाता है, जिसके बीच में पूरी कहानी लिखी जाती है कि यह राजा महाराजा हुआ था, इसने इसके साथ युद्ध किया था, युद्ध के अंदर क्या हुआ, किस तरह से युद्ध का दृश्य होता है, वो सारी चीज़ें इसके बीच में आपको देखने को मिलती है। ये सूती कपड़े का रेशा होता है, जिसमें गेहूं या चावल के मांड में गोंद गोंद मिला के कलफ पर लगाया जाता है। तो इसकी आकृति बहुत ही सुंदर होती है बनाई हुई, आप जरूर देखें। पानी क्या होते हैं? पानी कागज़ के ऊपर चित्र बनाए जाते हैं, देवी देवताओं के डिज़ाइन बनाए जाते हैं या हम कह सकते हैं उनके चित्र बनाए जाते हैं। इसमें कौन कौन से गणेश जी, लक्ष्मी जी, रामदेव जी, गोगा जी, इन सब के मनाए जाते हैं। उसके बाद में आता है कावड़। कावड़ जो है वो काष्ठ कलाकृति है। चित्तौड़ जिले के बस्सी गांव के अंदर सबसे ज़्यादा ये प्रसिद्ध है। तो आपसे यही पूछेंगे कि कावड़ कौन सी कलाकृति होती है, तो काष्ठ की कलाकृति होती है। इसमें कई द्वार बने होते हैं, कपाटों पे चित्र अंकित रहते हैं। इसके अलावा कथावाचन के समय कपाट खोल दिए जाते हैं। तो इसके अलावा और भी आप इसके बीच में देख सकते हैं गोडलिया। गोडलिया क्या होता है? ये पशुओं के शरीर पर विविध प्रकार की आकृतियाँ बनाई जाती हैं और कलात्मक दाग दिए जाते हैं। इसके ये दाग देने का रीज़न ये है कि अगर बाय चांस कभी कोई चोरी करके ले आता है तो उस दाग से हमें पता लग जाता है कि ये हमारा ही पशु था। उसके अलावा मेहंदी, मेहंदी के बारे में तो आप सभी को पता ही है। उसके बाद में आता है गोदना। गोदना में क्या होता है कि हम कह सकते हैं एक तरह से टैटू जो होते हैं वो बनवाए जाते हैं। आदिवासी लोगों में गोदना बहुत ज़्यादा ही चाव के साथ मनाया जाता है। इसके अलावा कौन कौन से गोदने बनाए जाते हैं? पशु पक्षियों के, फूल पक्षियों, पत्तियों के, वृक्षों के, ये चीज़ें बनाई जाती हैं। उसके बाद में आती है कोठियाँ। कोठियाँ या गोरे जिसके बीच में हम अनाज को इकट्ठा करके रखते हैं वो होती हैं गोरे या कोठियाँ। फिर आता है व्हील। व्हील क्या होता है वो आप देख लीजिए। व्हील के अंदर क्या है कि आपको पुराने घरों में सर्वत्र दिखाई देती है। इसमें पतली पतली खपचियों को धागे से बांधकर घोड़े को, घोड़े की लीद मिलाकर चिकनी मिट्टी से बनाई जाती है और ये व्हील विभिन्न प्रकार के खाने के लिए लिए होती, खाने लिए होती है। खाने मतलब उसके हिस्से होते हैं जिसके बीच में अपने कोई ना कोई सामान को भर के रख देते हैं। एक तरह से आपकी ये जिसके बीच में नमकदानी होती है, इसी तरह से होती है। फिर आती है कठपुतली। कठपुतली क्या होता है, ये अमरूद की लकड़ियों से बनाई जाती है और ये आपको उन्नीस सौ पैंसठ में रोमानिया में आयोजित तृतीय अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली समारोह में उदयपुर के भारतीय लोक कला मंडल के कलाकारों ने राजस्थान की इस कला में विश्व का प्रथम पुरस्कार प्राप्त कर तहलका मचा दिया था। तो यहाँ पे अपनी ये कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद में जो क्वेश्चन आंसर है वो आपको अगली वीडियो में मिलेंगे। तो भाई अगर चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और सभी लोगों के साथ शेयर करें। Thank you.